हलो दोस्तों आप देख रहे हैं हमारा चैनल अनमोल बचन आज किस वीडियो मैं आपको बताने वाली हूँ संत्रे का छिलका काले रंग को इतना गोरा कर देगा कि सब देखते ही रह जाएंगे आईए जान लेते इसके बारे में अगर आप संत्रा खाने के बाद उसके छिलके को दूर कर सकते हैं और अपने स्कीन को बहुत ही फेयर बना सकते हैं लेकिन इसके लिए आपको हमारी वीडियो को अंत तक देखना होगा जिससे कि आपको इसकी पूरी की पूरी जानकारी मिल सके और आप इसका पूरा-पूरा फायदा भी उठा सके तो आईए जानते हैं जैसा कि आप जानते हैं कि संत्रा हमारे लिए बहुत ही फायदेमंद होता है लेकिन जितना फायदेमंद संत्रा होता है उतना ही फायदेमंद उसका चिलका भी होता है लेकिन आपको इसका जानकारी ना होने के कारण आप संत्रे के चिलके को फेक देते हैं लेकिन आप ये नहीं जानते हैं कि आप संत्रे के चिलके से एक ऐसा बॉडी ब्राइटनिंग पेस्ट बना सकते हैं जिसके यूज से आपकी स्किन से ब्लैकनेस दूर होगी और अगर आप अपने स्किन को फेयर और ग्लोइंग बनाना चाहते हैं तो इससे बहुत ही आपको लाब भी मिलता है तो आईए जानते हैं इस बॉडी वाइटनिंग पेस्ट को बनाने के लिए संत्रे के चिलके के साथ आपको क्या-क्या सामागरी और चाहिए इसके लिए आपको चाहिए संत्रे का चिलका, चंदन का पाउडर, हल्दी, निम्बु का रस, दही और गुलाब जल इस नुसके क की दो से तीन चमच एक पाउल में निकाल लें, अब आप इसमें एक चमच चंदन पाउडर, आदा चमच हल्दी, एक चमच दही और आदा चमच निम्बु करस और दो चमच गुलाब जल डालें और इनको अच्छे से मिक्स करें, अब आपका बोडी वाइटनिंग पेस्ट बनकर रटी हो चुका है, अब आप इस पेस्ट को अपने स्कीन पर लगाएं और दो से तीन मिनट के लिए स्क्रब करें, फिर सुखने तक के लिए इसे ऐसे ही छोड़ दे, जब ये पेस्ट पूरी तरह सुख जाए, फिर आप अपनी स्कीन को ताजे पाने से वाश कर लें आप इस पेस्ट का यूज हफ़ते में दो से तीन बार कर सकते हैं, अब इस पेस्ट का यूज अपनी पूरी बॉड़ी पर भी कर सकते हैं, इसके पांस से छे बार के यूज में ही आपको बहुत ही अंतर देखने को मिलेगा, इसे रेगुलर यूज करने से आपकी स्कीन से पॉल्यूशन रिमूब हो जाएगा, जिससे आपके स्कीन पर ग्लो आने लगेंगे और आपके स्कीन निकरी निकरी नजर आएगी, और मैं आपको एक चीज बता दूँ कि इसके कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है, तो इसलिए अगर आप अपने स्कीन को वाइटनिंग कर करना चाहते हैं, तो इस निसके को जरूर आजमाएं, क्योंकि इसके यूज से आपके स्कीन का रंग बहुती साफ हो जाएगा, तो दोस्तों ये थी हमारे आज की वीडियो, उम्मीद करती हूं, दोस्तों कि आपको हमारे ये वीडियो पसंद आई होगी, अगर आपको हमार ये वीडियो पसंद आई है, तो प्लीज हमारे चैनल अनमोल वचन को लाइक वा सब्सक्राइब जरूर कर ले, तैंक यू